हेलो साथियों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे हों, स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम एक नया नाश्ता और यूनिक रेसिपी लेकर के आए हैं, पास्ते का नाश्ता। ये साथियों बहुत ही टेस्टी, बहुत लाजवाब बनता है। तो चलिए आज हम लोग पास्ते का नाश्ता बनाते हैं, कैसा बनता है। पास्ते का नाश्ता बनाने के लिए साथियों ये एक बाउल हमने देखी पास्ता लिया हुआ है। ये थोड़ा सा मोटा साइज होता है, कई साइज में आता है, आप ये देख लीजिए, ये लिया हुआ। एक कढ़ाई में साथियों हमने ये पानी बॉयल करने के लिए रखा हुआ है, गर्म करेंगे इसको पानी। उसके बाद एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच डाल दीजिएगा, आप देख लीजिएगा स्वादानुसार, अगर आपको अधिक नमक खाते हो तो थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच हमने इसमें रिफाइंड ऑयल डाला है पानी में, और ये देखिए पानी खौलने लगा है। अब इसमें जो है ये पास्ता जो हमने लिया था उसको उबाल लेंगे, करीब पाँच मिनट तक इसको उबालेंगे। अच्छे से जब ये पक जाएगा तब इसको निकालेंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो गए साथियों, ठंडा भी हो गया है। इसको अब एक छन्नी में निकाल लेंगे ताकि इसका पानी नीचे निकल जाए और ये पास्ता जो है उसमें छन्नी में रह जाए। ये देखिए छन्नी ली है, नीचे उसके भगोना रख दिया है और उसमें इसको छान लिया है। और बहुत अच्छा पास्ता पक गया है साथियों ये। इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे तो ये इतना ही गलेगा नहीं, उसी स्टेज पे रहेगा जिस स्टेज पे जितना मैंने पकाया है। नहीं तो थोड़ी देर गर्म रहेगा तो ये और मुलायम हो जाएगा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा टाइट ही इसको रखना है, फ्राई करना है इसलिए। ये देखिए इसको ठंडा कर लिया है मैंने। सारे पास्ता बिल्कुल अलग-अलग हैं क्योंकि ज़्यादा नहीं पकाए। ये देखिए मेरे पास स्टिक है, ये मार्केट में साथियों स्टिक मिल जाती हैं। ये इस तरीके से देखिए इस स्टिक में एक एक करके ये लगाएंगे पास्ता। पास्ते का सेंटर जो है इसमें चुभोएंगे और इसको जो है इसमें स्टिक में लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। और ये साथियों बनाना बहुत ही आसान है और बहुत टेस्टी बनता है। ये लाजवाब नाश्ता बनता है, सभी को बहुत पसंद आता है और बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। जब आप इसको बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएगा और बहुत जल्दी बन जाएगा। ये देखिए ये इस स्टिक में हमने सारे इस तरीके से चुभो लिए हैं, पोह लिए हैं, जो भी आप बोलते हो उस तरीके से आप समझ लें इसको। इस तरीके से स्टिक में सारे लगा लेंगे। एक स्टिक में छः या सात इस तरीके से आप लगा लीजिए। ये देख लीजिए जिस कढ़ाई कढ़ाई में आपको इसको पकाना है, जिसमें रोस्ट करना है, लाइट फ्राई करना है, उसमें कितनी चौड़ाई है उस हिसाब से उतनी इसमें रखें इस स्टिक में। ये देखिए सारे इस तरीके से हमने सारी स्टिक में लगा लिए हैं। ये देखिए अभी मैं बताता हूँ इसमें आगे इसका प्रोसेस क्या है।
अब साथियों जो है ये सारे एक स्टिक में लग गए हैं। अब हम ये देखिए हमने ये आधा बाउल जो है मैदा लिया है, मैदा लिया है आधा बाउल। इसमें देखिए लाल मिर्च हमने डाल दिया है आधा चम्मच, आप लाल मिर्च बढ़ा सकते हैं। ये देखिए हमने इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है आधा चम्मच। ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है वो हमने डाल दिया है आधा चम्मच इसमें। ये देखिए गरम मसाला हमने इसमें डाल दिया है आधा चम्मच। ये देखिए साथियों हमारे पास कसूरी मेथी थी वो हमने इसमें डाल दी है एक चम्मच, और थोड़ा सा नमक डाल दिया है इसमें ताकि इसमें नमक मिक्स हो जाए, स्वाद आए। ये देखिए मैजिक मसाला आता है मैगी का, वो हमने लिया है, वो एक पाउच इसमें हमने डाल दिया है। इसका ज़बरदस्त स्वाद आएगा साथियों। और पानी डाल के, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल तैयार करेंगे। घोल साथियों बहुत पतला नहीं करेंगे, क्योंकि वो जो स्टिक में हमने पास्ता चुभोए हैं उन पास्ता पे इसको लगाना है। तो हल्का अभी ये मैं दिखाता हूँ आपको कितना पतला इसको रखना है। बहुत पतला नहीं करना है, हल्का सा गाढ़ा रखना है ताकि वो उस पर लग जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको, एक साथ पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो गीला हो जाएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। थोड़ा सा और पतला करेंगे इसको, अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमने सूखे मसाले इसमें डाले हैं वो सब इसमें मिक्स हो जाएं। ये देखिए घोल तैयार हो गया है। इसमें साथियों धनिया की पत्ती थोड़ी सी डाल देंगे ताकि उसका भी स्वाद आ जाए। मिक्स कर देंगे इसमें अच्छे से। और जो साथियों पास्ता हमने ये देखिए स्टिक में लगा के, अब ये इसमें डुबोएंगे इस तरीके से, इस इनमें दोनों तरफ अलट पलट के अच्छे से, ये देखिए चम्मच एक ले लेंगे और इस पर जो है अच्छे से इसको लगा देंगे। ये देखिए स्टिक को घुमा करके इसको अच्छे से लगा देंगे दोनों तरफ। और साथियों हमने ये देखिए ब्रेड का बुरादा लिया था, इसका इस्तेमाल इसमें करेंगे। अब इस बुरादे को इसके ऊपर लगा देंगे। ये देखिए अच्छे से इसको दोनों तरफ लगा देंगे इसमें। ये साथियों बहुत लाजवाब नाश्ता बनेगा ये। ये देखिए इस तरीके से इसको लगा देंगे। अभी एक बार मैं और आपको दिखाता हूँ, एक बार और देख लीजिए बहुत अच्छे से। ये देखिए इस तरीके से अलट पलट के इसमें लगाएंगे।
ये देखिए, ये ब्रेड का बुरादा जो है इस पे लगा देंगे, इसका चूरा ब्रेड वाला दोनों तरफ पलट के। इसी तरीके से जितनी स्टिक बनाई थी हमने सारी स्टिक में लगा लेंगे एक एक करके और अच्छे से लगा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए और बढ़िया पके और उसका फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त कुरकुरी बन जाए। ये देखिए सारी उसमें लग गया है, जितनी स्टिक तैयार की थी सब में ये हमने घोल लगा करके उसके बाद में ब्रेड का बुरादा लगा के तैयार कर लिया। अब साथियों हमने एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाला था और थोड़ा सा इसमें देसी घी हमने डाला है। देसी घी भी थोड़ा सा डाल देंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आएगी, बहुत बढ़िया बनेगा, बहुत लाजवाब बनेगा ये नाश्ता जो है, बहुत लाजवाब बनेगा। अच्छा अलग से बिल्कुल फ्लेवर आ जाएगा इसका ये देसी घी डालने से। तेल गर्म हो गया है साथियों, ये देखिए धीरे से इसमें डालेंगे। दो से ज़्यादा साथियों इसमें नहीं आए, इसलिए दो दो पकाएंगे और अलट पलट के धीमी आंच पर पकाएंगे। ध्यान रखें कि हाई फ्लेम नहीं होनी चाहिए, मीडियम या लो पे होनी चाहिए और धीरे धीरे इसको पकाएं आप। जब एक तरफ पक जाए तभी दूसरी तरफ इसको पलटें। अब पलट करके देखते हैं, ये देखिए बहुत ही यूनिक नाश्ता है साथियों, बिल्कुल नया तरीका है ये बनाने का और बहुत ही लाजवाब बनता है ये। अभी आप देखिए कितना ज़बरदस्त नाश्ता तैयार होता है बन करके। ये देखिए साथियों बहुत ही कुरकुरा नाश्ता बनेगा जिसके, जिसको आप सर्व करेंगे वो पहचान नहीं पाएंगे कि है क्या, इतना यूनिक ब्रेकफास्ट है ये। ये निकाल लेंगे साथियों, पक गए हैं ये। तेल इसका अच्छे से निकाल देंगे साथियों। ये देखिए इस तरीके से चिमटे से पकड़ करके थोड़ा सा हिला देंगे, जिस तरीके से जलेबी निकालते हैं उस तरीके से इसका तेल जो और शेष बचे हुए उनको भी इसी तरीके से पका लेंगे। ये देखिए अलट पलट के इनको पकाएंगे। साथियों ये डीप फ्राई हमने बहुत ऑयल नहीं डाला है, सेलो फ्राई है, आप इसे कम भी तेल रख सकते हैं, उसमें भी पका सकते हैं, बहुत बढ़िया पकेगा। तो ये देखिए ये भी पक गए, ये भी निकाल लेंगे। इसी तरीके से जितनी स्टिक बनाई थी साथियों वो सारी जो है पका लेंगे हम बारी बारी से और धीमी आंच पे ही पकाएंगे, गैस की फ्लेम कम रखेंगे, विशेष ध्यान रखिएगा।
सारी हमने पका लिए हैं, तैयार हो गए हैं। ये देखिए ज़बरदस्त साथियों नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। आप चाहें तो हरी चटनी के साथ, टोमेटो सॉस, किसी के साथ भी आप सर्व करें जिसके साथ आपको अच्छा लगता हो। ये बहुत ही यूनिक नाश्ता है। तो साथियों यदि ये मेरा बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो, मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो, तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और साथियों यदि चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।